नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory ADDA पे स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता है कि बीएसएफ का BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL का डीवी एंड पीएसटी चल रहा है। तो आपको आपको पता है कि इसका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस चेंज हो चुका है। तो अब इसके बाद आपका रिटर्न होने वाला है। तो रिटर्न की डेट आ गई है, जो एक लीक डेट बताई जा रही है, जो अनऑफिशियल डेट है, मगर वहाँ पर जाने पे भी वहाँ के जो बीएसएफ के ऑफिसर वगैरह वो डेट को बता रहे हैं। तो उसी डेट को हम चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, हमारा ऐप the VICTORY ADDA app को भी डाउनलोड कर लेना, वहां पर आपको टेस्ट सीरीज वगैरह मिल जाएगी। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप बता दूं आपको एग्जाम की डेट क्या है, जो अभी वहां से निकल के आ रही है वो आ रही है 12 मार्च, ठीक है, 12 मार्च 2023 ये आपकी रिटर्न की Exam Date होगी, ठीक है। रिटर्न की Exam Date बताई जा रही है कि 12 मार्च को होगा। अब मगर अभी तक ये क्लियर नहीं हो पाया है कि पेपर ऑफलाइन होगा कि ऑनलाइन होगा, ठीक है। अभी इसमें संदेह बना हुआ है, डाउट बना हुआ है, ठीक है, कि ऑफलाइन लेंगे कि ऑनलाइन लेंगे। मगर अभी देखिए चांसेस तो कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि अब जो बच्चों का आंकड़ा होगा वो कम हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि 6 लाख करीब फॉर्म थे, 6 लाख प्लस, और डी आपको पता है कि रिटर्न में करीब आपको 2.5 लाख से 2.5 लाख ही बच्चे या 3 लाख बच्चे आपको दिखने वाले हैं, इससे भी कम हो सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से फेल हो रहे हैं उस, उससे भी कम हो सकते हैं। तो ऑफलाइन ऑनलाइन अभी डिसाइड करना बहुत मुश्किल होगा, मगर मैं ये कहूंगा कि अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हो, the VICTORY ADDA app को। वहां पर आपको BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। टोटल आपको 20 टेस्ट मिल जाएंगे काफी किफायती दाम पे। तो आप जाके वहां से इसको बाय कर लेना और टेस्ट सीरीज अपनी स्टार्ट कर देना, क्योंकि आपने डीवी तो पास कर लिया है, अब आपको रिटर्न भी तो पास करना पड़ेगा ना, रिटर्न के ही तो नंबर जुड़ने वाले हैं, क्योंकि सिलेबस भी काफी अच्छा है। देखा जाए तो उतना ज्यादा भी हार्ड भी सिलेबस नहीं है, मगर आपको नंबर भी तो गेन करने पड़ेंगे ना, उसके लिए प्रैक्टिस करना जरूरी है। तो आप प्रैक्टिस वहां से कर सकते हो। सिलेबस की भी चर्चा कर लें एक बार, सिलेबस आपको एक बार रिमाइंड करा देता हूं कि हिंदी आपके और इंग्लिश दोनों में चॉइस रहेगी, हिंदी कर सकते हो या इंग्लिश कर सकते हो, दोनों में से एक करना है। 20 नंबर क्या आएगा, 20 नंबर के 20 क्वेश्चन होंगे, 20 नंबर का होगा। मैथ होगा साथ ही साथ, मैथ उतना ज्यादा हार्ड आने वाला नहीं है, आपने डिपार्टमेंटल देख ही लिया होगा, बहुत थोड़े बहुत ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन वगैरह आए, बाकी तो अर्थमेटिक ही पूरा था। तो 20 क्वेश्चन आएंगे, 20 नंबर का रहेगा। रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग भी बहुत सिंपल, 20 क्वेश्चन 20 नंबर के। और मैं आपको साथ ही साथ बताऊं, कंप्यूटर की क्लास आपको मंडे से मिलना स्टार्ट हो जाएगी, मंडे से रेगुलर आपको क्लास मिलेगी। टाइमिंग मैं टेलीग्राम पे बता दूंगा और पीडीएफ वगैरह Telegram Channel पे मिलती रहेगी, तो Telegram Channel से जुड़ जाना, ठीक है। उसके साथ क्लरिकल एप्टीट्यूड, तो क्लरिकल एप्टीट्यूड के भी 20 क्वेश्चन आने वाले, सभी के 20-20 क्वेश्चन आने वाले हैं। टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे, 100 नंबर का पेपर होगा, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो क्लरिकल एप्टीट्यूड की क्लास में फिर से कंटिन्यू करने वाला हूं। काफी मैंने क्लास करा दी है, 10 से ज्यादा क्लास मैंने करा दी है। कंप्यूटर की क्लासेस भी तो करीब 20-20 क्लासेस पहुंच गई थी लगभग। तो कंप्यूटर और क्लरिकल एप्टीट्यूड की क्लासेस फिर से स्टार्ट होगी। रीजनिंग और मैथ की क्लासेस भी अगर टाइम मिलेगा तो इसकी भी क्लासेस दूंगा। मैं क्लरिकल और कंप्यूटर क्लासेस आपको रेगुलर मिलेगी, टाइमिंग में आपको Telegram Channel पर मिला दूंगा और इनकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी।
तो अब ये समझ लीजिए कि अब हमारा टारगेट क्या होगा, रिटर्न। अभी तक हम डीवी को टारगेट किए, डीवी क्वालिफाई कर लिए अच्छे से। अब हमें ये पता चल गया कि और अच्छा भी हुआ, एक एक तरह से ये भी देखा जाए कि जो डीवी में जिनके प्रॉब्लम थी, जो हमारे भाई डीवी में नहीं पास हो पाए, वो तो बुरा लगता है कि भाई पास नहीं हो पाए, मगर क्या कर सकते हैं। तो जो भाई हमारे हट गए हैं और जो भाई हमारे बच्चे हैं अभी रिटर्न के लिए देंगे, तो अच्छा ये हुआ कि वो पहले ही हमारे रिटर्न में मतलब रिटर्न का कंपटीशन थोड़ा कम हुआ, मगर इतना भी कम नहीं हुआ है कि आप बिल्कुल रिलैक्स हो जाओ, इतना भी कम नहीं हुआ है कि आप रिलैक्स हो जाओ। तो अब आपको कोशिश ये करनी है कि रिटर्न में ज्यादा से ज्यादा नंबर लाने हैं, क्योंकि अभी आपको पता है डिपार्टमेंटल वालों की जो मेरिट गई है वो 62 गई है, 62, हाँ बता रहे हैं 62 गई है। तो 62 पे समझ लीजिए कि 62 अभी गई है टाइपिंग के लिए, मगर टाइपिंग के बाद तो कट ऑफ बढ़ेगी ना, तो 62 से जान लीजिए कट ऑफ तो वैसे जाने वाली है। तो डिपार्टमेंटल वालों को तो ऐसे साथ हुआ है क्योंकि उसमें एक, एक नया पोर्शन जोड़ दिया, तुरंत जीएस पूछ लिया था जो बच्चे तैयार करके नहीं गए थे, तो इसलिए वजह से कट ऑफ थोड़ी सी डाउन हुई है। और आप में तो क्लरिकल एप्टीट्यूड आना है, अभी ये फिक्स है कि नहीं फिक्स है मैं अभी अदर वीडियो में चर्चा करूंगा, मगर मैं मेरे हिसाब से क्लरिकल एप्टीट्यूड ही पूछेंगे, क्योंकि जो उन्होंने नोटिस निकाला था, जो सिलेक्शन प्रोसेस चेंज करके उसमें लिखा हुआ था कि वो कोई अदर चीजें चेंज नहीं करेंगे, केवल एक सिलेक्शन प्रोसेस को चेंज कर रहे हैं, तो बाकी शायद टॉपिक को चेंज करने वाले नहीं है, क्लरिकल एप्टीट्यूड आपके एग्जामिनेशन में आएगा, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है, आप रिटर्न में बहुत ज्यादा फोकस करना है। अब बिल्कुल भी आपको समझ लीजिए अब की बार बीएसएफ पार होना चाहिए, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर पहली बार आए हो, हमारे ऐप को डाउनलोड कर लेना, इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो भी कर लेना। तो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.